Assalamu alaikum. I am Natasha, your biology teacher. Today we are going to discuss about mitochondria. That is the topic of chapter number 4, cells and tissue. Mitochondria के बारे में हमने पढ़ना है। सबसे पहले बेसिक जो इसमें हमने कॉन्सेप्ट लेने हैं वो मैंने आपको बताया था कि हर organelle जिसको भी हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले हम उसके बारे में पढ़ेंगे कि क्या वो organelle double membrane बाउंडेड है या वो organelle सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड है या उस organelle के गिर्द कोई भी मेम्ब्रेन नहीं है। ये बात डिस्कस करने से पहले आपको प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स के बारे में डिफरेंस का पता होना चाहिए। तो ये आपने बहुत दफ़ा पहले भी पढ़ लिया हुआ है। प्रोकैरियोट्स, prokaryotic cells क्या होते हैं, तो एक दफ़ा फिर आज इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। Prokaryotic cells are the cells which do not, which do not have proper nucleus and membrane bounded organelles. Prokaryotic cell ऐसे सेल्स हैं जिनके अंदर ना तो प्रॉपर न्यूक्लियस होता है ना ही उनके अंदर दूसरी मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज पाई जाती हैं। तो यूकैरियोट्स इसके ऑपोजिट, eukaryotic cells वो सेल्स हैं जिनके अंदर प्रॉपर न्यूक्लियस भी होते हैं और मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज भी मौजूद हैं। तो मेम्ब्रेन बाउंडेड चाहे वो सिंगल मेम्ब्रेन है चाहे वो डबल मेम्ब्रेन है, वो मेम्ब्रेन बाउंडेड ही है। अभी तक हमने तमाम ऑर्गेनेलीज में एक organelle ऐसी पढ़ी है जो विदाउट मेम्ब्रेन है और प्रोकैरियोट और यूकैरियोट दोनों में पाई जाती हैं। वो कौन सी ऑर्गेनेलीज थी? That are ribosomes. Ribosome के गिर्द कोई भी मेम्ब्रेन नहीं थी और वो प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स दोनों सेल्स में पाई जाती थी। Mitochondria प्लूरल है, अगर हमने singular इसके लिए यूज़ करना हो तो हम इसको कहेंगे mitochondrion. Mitochondrion is singular and mitochondria is plural. तो mitochondria एक ऐसा कैसा structure है? Mitochondria is a Double membrane bounded organelle. Mitochondria is a double membrane bounded organelles. तो स्टूडेंट्स, ये double membrane bounded organelle है, ये किन ऑर्गेनिजम्स में पाई जाएगी? Obviously it is found in eukaryotes. Mitochondria is found in eukaryotes. Eukaryotic cell के अंदर ये पाई जाएगी। अब ये कैसा structure है, इसके structure की अगर हम बात करें तो मैं आपको इसका structure ड्रॉ करके बताऊंगी। हमने पढ़ा double membrane bounded organelle है, तो अगर इसकी फर्स्ट मेम्ब्रेन की बात की जाए, that is outer membrane. Outer membrane of mitochondria is is smooth. Outer membrane इसकी स्मूथ है, उसके ऊपर कोई भी रुकावट मौजूद नहीं है। वाइल इसका structure अभी मैं आपको बना के बताऊंगी, तब आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि स्मूथ किस तरह है और इनर मेम्ब्रेन स्मूथ क्यों नहीं है। हमने पढ़ा it is a double membrane bounded. Double membrane bounded में एक बात हमने पढ़ ली, आउटर मेम्ब्रेन स्मूथ है और दूसरी जो कि इनर मेम्ब्रेन है, inner membrane is not smooth. Inner membrane sorry is not smooth. इसका structure कुछ इस तरह से है, that is outer membrane. Mitochondria का structure ये मैं ड्रॉ कर रही हूँ। आउटर मेम्ब्रेन जिसके बारे में हमने पढ़ा कि वो स्मूथ है, while inner membrane give rise to infoldings. Inner membrane give rise to infoldings, या हम कह सकते हैं inner membrane form finger like projection. Infolding को हम फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस भी कह सकते हैं, यानी फिंगर्स के जैसे स्ट्रक्चर्स इनके अंदर बन जाते हैं। देखिएगा, मैं इनर मेम्ब्रेन ड्रॉ करने जा रही हूँ। Inner membrane give rise to infoldings, इस तरह से अंदर इसके इनफोल्डिंग्स बन जाती हैं जो फिंगर की तरह के स्ट्रक्चर्स हैं।
इन इनफोल्डिंग्स को हम नाम देते हैं cristae. Cristae. इन इनफोल्डिंग को कहा जाता है cristae. Singular की अगर बात करनी हो तो singular होगा क्रिस्टा। तो अभी तक हमने तीन बातें पढ़ी हैं। Double-membrane-bounded organelle है, डबल मेम्ब्रेन में आउटर मेम्ब्रेन इसकी स्मूथ है, इनर मेम्ब्रेन में फोल्डिंग्स बन जाती हैं जिनको हम क्रिस्टा कहते हैं। इन फोल्डिंग का मकसद क्या है स्टूडेंट्स? आपके ख्याल में अगर ये वाली जो इनर मेम्ब्रेन है इसको मैं यहाँ से निकाल के बाहर ड्रॉ करूँ तो क्या इसका साइज़ आउटर मेम्ब्रेन जितना होगा या इससे ज़्यादा बड़ा होगा? ऑब्वियसली इससे बड़ा होगा। तो हम ये कहेंगे कि क्रिस्टा या cristae या ये इनफोल्डिंग्स सर्व्स, यानी इनका काम क्या है? To increase, they serves to increase the surface area, surface area of inner membrane. हमारी बॉडी के अंदर ये आपने हर जगह बात याद रखनी है कि बॉडी के अंदर जहाँ पे भी इनफोल्डिंग्स बनेंगी उनका मकसद सिर्फ एक होगा और वो मकसद है to increase the surface area. Surface area को बढ़ा देना ताकि उसके ऊपर रिएक्शन ज़्यादा अच्छे से ज़्यादा रिएक्शंस हो सकें। तो ये हमने इसके structure के बारे में पढ़ा है। अभी भी एक चीज़ इसमें रह गई है, वो ये है कि जैसे हमने पढ़ा था कि सेल के अंदर, सेल मेम्ब्रेन के अंदर एक फ्लूइड पाया जाता है जिसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं, और न्यूक्लियस के अंदर एक फ्लूइड पाया जाता है जिसको हम न्यूक्लियर प्ला-, न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। इसी तरह इस mitochondria के अंदर यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रियल फ्लूइड है, ये माइटोकॉन्ड्रियल फ्लूइड है जिसको हम कहते हैं मैट्रिक्स। इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रियल फ्लूइड पाया जाता है जो कहलाता है matrix. Mitochondrial fluid is known as मैट्रिक्स या माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स भी इसको कहा जाता है। अब mitochondria के फंक्शंस क्या हैं? Mitochondria के फंक्शंस क्या हैं? तो ये यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने बहुत अच्छे से याद कर लेना है और अक्सर एमसीक्यूज़ में पूछा भी जाता है। Mitochondria are also known as power house of the cell. Mitochondria are also known as power house of the cell. Power house का क्या काम होता है? They are known as power house of the cell. Power house हम कहते हैं एनर्जी प्रोडक्शन सेंटर्स को। तो they are energy production centres of the cell. Mitochondria are major energy production centre of cells. Energy ये किस तरह से प्रोड्यूस करते हैं? इनके अंदर aerobic respiration होती है। Mitochondria के अंदर aerobic respiration होती है और aerobic respiration एक ऐसा प्रोसेस है जिसके नतीजे में एनर्जी प्रोड्यूस होती है जो कि ATP की फॉर्म में होती है। ATP stands for adenosine triphosphate. अब यहाँ पे एक पॉइंट क्लियर करने वाला रह गया है, वो ये है, आपने स्टूडेंट्स राइबोसोम्स के बारे में पढ़ा हुआ है। राइबोसोम का function क्या है? Ribosomes are specialized for protein synthesis. Protein synthesis में इनका रोल है, प्रोटीन बनाने में राइबोसोम्स का रोल है। तो mitochondria ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं, mitochondria को हम कहते हैं कि ये यूकैरियोटिक सेल के अंदर सेल पड़ा हुआ है, यूकैरियोटिक सेल के अंदर एक प्रोकैरियोटिक सेल पड़ा हुआ है। वो क्यों कहा जाता है कि mitochondria एक ऐसे structure हैं जिनके पास अपना, they have their own DNA and ribosome. इनके पास अपने डीएनए और अपने ही राइबोसोम होते हैं। जब ये चाहें, जिस काम के लिए भी चाहें, ये प्रोटीन बना सकते हैं। और इनके पास डीएनए भी अपना है जो इनको हेल्प करता है सेल्फ रेप्लिकेशन में। तो हम ये कहेंगे mitochondria is self replicating organelle. Mitochondria is self replicating organelle. ये खुद ब खुद रेप्लिकेट हो जाता है।
तो अब अगर इनके राइबोसोम्स की बात की जाए, mitochondria के राइबोसोम, देयर राइबोसोम्स, राइबोसोम्स का हमने डिफरेंस पढ़ा था प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में, शायद आपको याद हो। वो हमने ये पढ़ा था कि prokaryotic ribosomes are smaller than eukaryotic one. Prokaryotes के राइबोसोम्स यूकैरियोट्स से स्मॉलर हैं। और prokaryotic organism कौन से हैं? कोई organism जो आपने प्रोकैरियोटिक पढ़ा हो वो है बैक्टीरिया। अब चाहे हम बैक्टीरिया की बात कर लें, चाहे हम प्रोकैरियोट्स की बात कर लें, एक ही बात है क्योंकि बैक्टीरिया प्रोकैरियोटिक सेल है। तो mitochondria के राइबोसोम्स की बात अगर करें, their ribosomes are more similar to prokaryotic ribosome. ये बात आपने बहुत अच्छे से याद कर लेनी है। Ribosomes of mitochondria are more similar to prokaryotic ribosome. Prokaryotic ribosomes भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, आप यहाँ पे बैक्टीरियल राइबोसोम भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि बैक्टीरिया एक prokaryotic organism है। तो mitochondria जो कि यूकैरियोट्स में पाया जाता है, इसके जो राइबोसोम्स हैं वो यूकैरियोट्स की बजाय प्रोकैरियोटिक राइबोसोम से ज़्यादा मिलते हैं। एक दफ़ा इस पूरे लेक्चर को रिवाइज़ कर लेते हैं। स्टूडेंट्स, हम mitochondria के बारे में पढ़ रहे थे जिसका singular है mitochondrion. Mitochondria एक double-membrane-bounded organelle है जो कि सिर्फ यूकैरियोट्स में पाई जाती है। इसकी डबल मेम्ब्रेन की बात की जाए तो students, outer membrane, outer membrane इसकी स्मूथ है, लेकिन इनर मेम्ब्रेन के अंदर ये फोल्डिंग्स बनती हैं, जिन फोल्डिंग्स को हम cristae बोलते हैं। cristae का function क्या है? They serve to increase the surface area of inner membrane. Inner membrane के सरफेस एरिया को ये बढ़ा देती है। अगर इनर मेम्ब्रेन के इनसाइड बात की जाए तो एक फ्लूइड है जिसको हम माइटोकॉन्ड्रियल फ्लूइड या फिर मैट्रिक्स कहते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें mitochondria के function की, तो they are also known as power house of the cells. Power house of the cells means they are the major energy production centres of the cells because they play their role in aerobic respiration.
उसके बाद हमने mitochondria के बारे में बात की। They have their own DNA and ribosomes. They have their own DNA and ribosome, therefore they are self replicating organelles. इनके जो राइबोसोम्स हैं वो प्रोकैरियोटिक राइबोसोम से ज़्यादा मिलते हैं as compare to eukaryotic ones. उम्मीद है आज के लेक्चर की आपको समझ आ गई होगी। अगर किसी को कोई पॉइंट नहीं समझ आया तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।